आइए जानते हैं कर्क राशि वालों के बारे में 2023 नवंबर का महीना किस प्रकार व्यतीत होगा। कर्क राशि वालों को भी विदित करा देना चाहते हैं कि हम जो राशिफल यहाँ पे लेते हैं वो चंद्र राशि के हिसाब से लेते हैं, that is आपकी जन्म कुंडली के हिसाब से जो आपकी राशि निकल कर आती है, प्रेडिक्शन उस हिसाब से। कृपया इसको सन साइन से कंफ्यूज मत कीजिएगा। तो आइए जानते हैं कर्क राशि वालों के बारे में कि नवंबर का महीना उनका किस प्रकार व्यतीत होगा। नवंबर के महीने में हम देखते हैं कि धन समृद्धि योग है। आ, काफ़ी मुझे लगता है कि अगर आपने कोई सेविंग्स करी है, कोई इन्वेस्टमेंट करी है, तो वो कोई कहीं पे एफडी कराई थी तो हो सकता है वो मैच्योर हो गई हो, धन प्राप्ति योग बना हुआ है। हो सकता है जॉब में आपको प्रमोशन मिल जाए, आपकी सैलरी बढ़ जाए, कुछ ना कुछ गुड न्यूज़ आपके द्वार पे अवश्य है, ठीक है। साथ ही हम ये भी देखते हैं कि हो सकता है अगर आप सिंगल हैं कर्क राशि वाले तो आपकी किसी से बातचीत होनी शुरू हो जाए। अगर आप शादी के लिए कोई स्त्री या पुरुष ढूंढ रहे हैं तो हो सकता है आपको कोई वार्तालाप करने के लिए मिल जाए और आप बात करनी शुरू हो जाए। आप उस रिश्ते को एक्सप्लोर कर सकते हैं और देख सकते हैं कि वो आपके लिए अच्छा साबित होता है कि नहीं। हॉरोस्कोप मिला के देख सकते हैं। अगर आप हॉरोस्कोप के बिलीवर नहीं हैं तो भी मैं कहूँगी आप हॉरोस्कोप अवश्य मिलाएं कि छोटे मोटे दो तीन चीज़ें होती हैं जो एक बार आप देख लेंगे तो आप ही के भविष्य के लिए कल्याणकारी होंगी, ठीक है। बाकी स्वभाव तो देख ही लीजिएगा कि आपके लिए कैसा है और कैसा नहीं है। तो ये प्रेडिक्शन इसी के आसपास रिवॉल्व होगी। अब हम चलते हैं रिलेशनशिप पे। मैरिड एंड मैरिड कपल्स के लिए हम यही कहना चाहते हैं कि अच्छा टाइम है आपका, अच्छे रिलेशनशिप है, अपने स्पाउस के साथ, पार्टनर के साथ आप बहुत अच्छा समय व्यतीत कर रहे हैं। कोशिश करें कि किसी थर्ड पर्सन की वजह से आपके बीच में कलह कलेश ना हो, क्योंकि उसके थोड़े योग बने हुए हैं। थर्ड पर्सन की वजह से, किसी फ्रेंड से ज़्यादा मिलने की वजह से, या ज़रूरी नहीं है कि कोई गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड का चक्कर नहीं कह रही हूँ मैं, कह रही हूँ किसी से भी ज़्यादा मिलने की वजह से आपका पार्टनर परेशान हो सकता है कि मुझे समय नहीं मिल रहा और उसको ज़्यादा समय मिल रहा है। इस तरीके की इनसिक्योरिटी थोड़ी सी आ सकती है, तो उससे अपने आप को बचाएं, ठीक है। अब हम आ जाते हैं जॉब और बिजनेस वालों के लिए, तो हम कहते हैं बहुत धन कमाने का योग है और आपको कहीं ना कहीं से हो सकता है कोई बोनस मिल जाए, कहीं ना कुछ भी ऐसे बोनस मिलने का, धन एक्स्ट्रा धन मिलने का योग बना हुआ है जो बिजनेस और जॉब दोनों के क्षेत्र में बहुत लाभकारी है, ठीक है। हम आगे बढ़ते स्टूडेंट्स की तरफ, तो हम देखते हैं कि पूरा ध्यान मस्ती में लगा हुआ है, घूमने फिरने में, और अगर गलती से किसी स्टूडेंट्स की लाइकिंग हुई हुई है, कोई पार्टनर बन गया है, जो आजकल बहुत बच्चे इन सब चीज़ों में इन्वॉल्व हो रहे हैं, तो आपका पूरा ध्यान वहीं घूमने फिरने में और पैसे खर्च करने में लगा हुआ है। तो कृपया अपने करियर पे ध्यान ज़्यादा दें। स्मरण रखें, विद्यार्थियों का असली अर्थ विद्या है। यदि आप विद्या को अच्छे से अर्जित नहीं करेंगे आपका करियर अच्छा नहीं बनेगा, और यदि करियर अच्छा नहीं बनेगा तो जिसके साथ भी आप अभी घूम रहे हैं उनके साथ आगे आप जीवन भर के लिए रह पाएंगे कि नहीं, इस बात में संशय खड़ा हो जाएगा। चाहे स्त्री हो या चाहे पुरुष, आपको अवश्य अवश्य अपनी विद्या को इतना ज़रूर पूर्ण करना चाहिए पूरी निष्ठा के साथ कि आगे अगर जीवन में आप कार्य करना चाहें तो आपको किसी प्रकार की कोई भी परेशानी न हो। इसके लिए अपना फोकस अच्छा बनाए रखें। बाकी जो काम जब होना होगा वो अपने आप तब हो जाएगा। एक्सेसिव ऑफ घूमना फिरना, फ्रेंड्स के साथ खर्चा उर्चा करना मत कीजिए। थोड़ा सा इसको कट शॉर्ट करके पढ़ाई पे भी थोड़ा फोकस कीजिए, वो आपके लिए ज़्यादा सही रहेगा। ठीक है, अब हम आ जाते हैं रोगों की तरफ। तो रोग हम देखते हैं कि ऐसा कोई खास रोग तो नहीं, हाँ केशों का थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, बालों का पकना, बालों का झड़ना, बालों का पतला हो जाना, कांतिहीन हो जाना, इस प्रकार की परेशानी हम देख रहे हैं। ठीक है, ज़्यादा स्ट्रेस लेने की वजह से जो बुढ़ापे के चिन्ह होते हैं वो युवाओं में भी प्रकट हो जाए, हम ऐसी प्रॉब्लम, ऐसा योग देख रहे हैं। अगर कोई ऑलरेडी आगे की उम्र का कर्क राशि का व्यक्ति है तो उनके लिए तो ठीक है, लेकिन अगर कोई युवावस्था में है, कोई बाल्यावस्था में और अभी से बुढ़ापे के चिन्ह प्रकट हो रहे हों तो अपने खान पीन का आप ध्यान रखें, अपनी सोच को भी थोड़ा सा निर्मल रखें। ज़्यादा अधिक मैच्योरिटी के साथ सोचने से भी कई बार हम बहुत जल्दी अपनी उम्र से ज़्यादा बड़े होने लग जाते हैं। जिस उम्र में आप हैं उस हिसाब की चीज़ें भी कीजिए और विजडम के साथ रहिए। तात्पर्य ये है कि आप धर्म का ज्ञान पूरा रखें, विजडम को पूरा यूज़ करें, लेकिन हर जगह खुद को बहुत समझदार दिखाना, हर जगह खुद को बहुत इंटेलिजेंट प्रूव करना, लोगों को एडवाइसेस देना, ये कार्य न करें। मे बी हो सकता है इस वजह से आप किसी से ये भी सुन लें कि आप बहुत ज़्यादा बड़े बन रहे हैं, लोगों को आपका हस्तक्षेप पसंद ना आए और उसके जो चिन्ह मैंने आपको शरीर पे प्रकट होंगे वो भी बता दिया है, उससे भी खुद को आप बचाएं। ठीक है, तो खुश रहिए और सबको खुश रखिए, बस इतना ही कहना है। और आपके लिए अब लकी कलर हम बताएंगे तो लकी कलर आपके लिए येलो और रेड निकल कर आता है। इन कलर के आप फूल प्रभु को चढ़ा सकते हैं, ऐसा भोजन चढ़ा सकते हैं प्रभु को और खा सकते हैं बिना प्याज लहसुन का, और इस प्रकार से इन रंगों को चरितार्थ कर सकते हैं। आशा है ये महीना आपका बहुत ही सुखद व्यतीत हो, आप मानसिक संताप ज़्यादा न लेते हुए खुश रहें और औरों को भी बहुत खुशियां प्रदान करें। धन्यवाद।